आपने एक नए स्टोर मास्टर डॉक्यूमेंट को खोला है और आप अपनी प्रविष्टियों को प्रारंभ करने के लिए तैयार हैं। इस अनुभाग में आप निम्न से संबंधित जानकारी दर्ज कर सकते हैं या देख सकते हैं। Code, name, category, address, city, state, postal code, country, default option, location, type of store, status. Store code को दर्ज करते हुए शुरू करें, जो कि स्टोर नेम का एक संक्षिप्त संस्करण है। यह स्टोर के लिए एक यूनिक संदर्भ के रूप में भी कार्य करता है। दर्ज कोड के लिए स्टोर नेम को दर्ज करें। कैटेगरी का चुनाव करते हुए निर्दिष्ट करें कि क्या स्टोर कंपनी परिसर के भीतर है या फिर बाहर, किसी अन्य स्थान पर स्थित है। स्टोर का पूरा पता दर्ज करें। स्टोर का पूरा विवरण दर्ज करें, जैसे सिटी, स्टेट, पोस्टल कोड और कंट्री। डिफ़ॉल्ट विकल्प का चुनाव कर इसे अपने प्राथमिक स्टोर के व्यापार के लेन देन के रूप में सेट करें। स्टोर को मैप्ड करने के लिए लोकेशन का चुनाव करें। डिफ़ॉल्ट रूप से स्टोर टाइप स्टोर पर सेट है। यह इंगित करता है कि आप कैसे स्टोर को वर्गीकृत करना चाहते हैं। आप निम्न सूची में से किसी एक को चुन सकते हैं। स्टोर, ऑफ़िस, दोनों यदि स्टोर एक ऑफ़िस भी हो। डिफ़ॉल्ट रूप से स्टेटस यस पर सेट है। यह आपके स्टोर की सक्रिय स्थिति को इंगित करता है। यह स्टोर मास्टर की सभी प्रविष्टियों को पूरा करता है। अब आप डॉक्यूमेंट को सबमिट कर सकते हैं। अब आपने मास्टर में नया स्टोर बना लिया है।